शालीन भनोट और टीना दत्ता होंगे दोस्तों शो से बाहर होंगे Shocking Eviction का शिकार शालीन भनोट और टीना दत्ता। शालीन और टीना को लगने वाला है दोस्तों सबसे बड़ा झटका। हमें पता है आप सभी दर्शक ये न्यूज को सुनकर बहुत ज्यादा खुशी से झूम उठे होंगे, खुशी से नाच उठे होंगे दोस्तों, और आपकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं है, आपको यही लगता है। और साथ ही साथ अब यहां इस हफ्ते घर से बेघर होने के लिए जो नॉमिनेशन की जो प्रक्रिया हुई थी, उस नॉमिनेशन की प्रक्रिया के बाद जो है सात कंटेस्टेंट नॉमिनेट हुए थे और उन सात नॉमिनेटेड कंटेस्टेंट में से नॉमिनेशन की वोटिंग ट्रेंड भी जो है वो सामने आ चुकी है। और वोटिंग ट्रेंड के आधार पर भी अगर आपको बताना चाहें तो यहां पर सबसे आखिरी आ, मतलब सबसे आ, मतलब जो ला, मतलब लास्ट पायदान पर हैं वो शालीन भनोट, टीना दत्ता और साजिद खान ही हैं। और डबल इविक्शन इस हफ्ते होने वाला है, तो इसका मतलब ये है शालीन और टीना का जाने का चांसेस पूरा पूरा है। लेकिन अब घर के अंदर शालीन और टीना दोनों को लग चुका है दोस्तों बड़ा झटका, और दोनों को भी लग रहा है कि वो लोग शो के लिए नहीं हैं, शो में वो कुछ नहीं कर पा रहे हैं। और साथ ही साथ इसीलिए वो लोग के इविक्शन का भी आ, मतलब इविक्शन का जो है वो उन लोगों को भी इविक्शन का डर जो है वो सताने लगा है। शालीन भनोट और टीना दत्ता ने क्या कहा इविक्शन पर, चलिए आपको बताते हैं आज के खास रिपोर्ट में। लेकिन इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल Quick Tv News को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो सबसे पहले Quick Tv News को आप सब्सक्राइब करना ना भूलिए। सबसे पहले आपको बताना चाहते हैं यहां पर शालीन भनोट जो है अर्चना गौतम से बातें करते हुए कहते हैं कि अर्चना अर्चना आ, मुझे बहुत सारी चीजें तेरी हाथ की खानी है, क्योंकि मुझे पता है कि मैं इस वीकेंड के वार में मैं घर चला जाऊंगा, क्योंकि मैं तो वैसे भी कुछ कर नहीं रहा। ये बातें जो है वो कहते हैं। अब यहाँ शालीन को खुद को भी एहसास होने लगा है कि वो घर जाने वाले हैं, और टीना को भी यही एहसास हो रहा है। टीना को भी यही लगता है कि यहां पर वो जो हैं वो कुछ नहीं कर रही और उनके जाने के बाद जो है घर वाले बहुत ज्यादा जो है वो खुश होंगे, Bigg Boss खुश होंगे, ऑडियंस खुश होगी, ये उनको खुद को भी एहसास है। अब यहां पर वो यही कह रही है कि वो चली जाए तो ही बेटर है, ये बात जो है वो कहती हैं। तो ये खुले आम जो हैं दोनों जो हैं मतलब इस तरह की बातें जो हैं वो करते हैं, क्योंकि अब इनको खुद को एहसास हो चुका है कि ये लोग घर से निकलेंगे इस हफ्ते, ये बात जो है उनको खुद को एहसास हो चुका है। तो ये बड़ी बात जो है वो निकलकर सामने आ रही है। और वोटिंग ट्रेंड की अगर हम बात करें तो साजिद खान, शालीन और टीना दत्ता तीनों में जो है वोटों का अंतर काफी कम है, वोटों का जो फासला है वो काफी कम है, और वोटों का अंतर, वोटों का फासला और बाकी सारी की सारी चीजें जो हैं इनके खिलाफ जा रही हैं टीना एंड शालीन के। ऑडियंस ऑडियंस पूरी तरह से एक्सपोज कर चुके हैं, Bigg Boss भी एक्सपोज कर चुके हैं इनके फेक रिश्ते को। अब बचा क्या है इनके पास करने को, तो इसी वजह से जो है अब इनको बड़ा झटका लगने वाला है और इनको।
उस झटके का एहसास पहले ही हो चुका है कि वो लोग जो है शो में नहीं रहे, नहीं रह सकते, मतलब नहीं रहेंगे इस हफ्ते। दोनों में से कोई एक जाएगा या फिर दोनों भी जा सकते हैं, ये बात उनको खुद को एहसास है। आज के खास रिपोर्ट में बस इतना ही दोस्तों, तब तक के लिए बने रहे यूट्यूब चैनल के साथ। Quick Tv News की रिपोर्ट। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो चैनल को आप सब्सक्राइब करना ना भूलिए बिल्कुल भी। आज के खास रिपोर्ट में बस इतना ही दोस्तों, और साथ ही साथ बेल आइकन के घंटे को नहीं दबाया तो दबा लें आप।